हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी। आज भाई आप इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म का नेक्स्ट पार्ट करने वाले हैं। इससे पहले आप जनरली दो लेक्चर कवर कर चुके हैं और आज का जो अपना टॉपिक रहने वाला है वो है एप्लीकेशन ऑफ गॉस थ्योरम। ठीक है, उसको आप आगे कंटिन्यू करते हैं। तो इस वीडियो का जो फर्स्ट टॉपिक है वो है electric field at a point due to uniformly charge spherical shell. आप लोगों की बुक में यहां तक गिवन मिलेगा, बट अगर बात की जाए एग्जाम के हिसाब से तो एग्जाम के अंदर तीन वर्ड यूज करता है, या तो बोलता है spherical शेल, या बोलो बोलेगा वो आप लोगों को होलोस्फीयर, या आप लोगों को बोला जाता है कंडक्टिंग स्फीयर। ठीक है, इन तीनों के कारण आप लोगों को एक पॉइंट के ऊपर क्या फाइंड आउट करनी होती है, electric field intensity find out करनी होती है। तो उसके लिए जनरली मैं आप लोगों को बता देता हूं। तो सबसे पहले आप क्या करके चलते हैं, एक स्फीयर लेके चलते हैं। ठीक है, ये मेरे पास क्या है, स्फीयर है। अब यहां पर जो वर्ड यूज किया है भाई वो किया है spherical शेल। अब इसकी खास बात क्या होती है वो ध्यान से सुन लेना। spherical शेल, होलोस्फीयर या कंडक्टिंग स्फीयर की खास बात क्या होती है, जो चार्ज होता है ना भाई वो कहां पर प्रेजेंट होता है, इसके सरफेस के ऊपर प्रेजेंट होता है। ठीक है, कहां प्रेजेंट होता है, इसके सरफेस के ऊपर प्रेजेंट होता है। इसके अंदर जो चार्ज है ना वो कितना है, जीरो, यानी कि इसके अंदर कोई चार्ज नहीं होता। वर्ड यूज है होलो, होलो का मतलब है भाई अंदर से ये खाली है। अब आप लोगों को क्या करना है, मान लेते हैं इसका सेंटर क्या है, सी, कुछ भी मान लो, सी ओ, कुछ भी मान लेना। ठीक है, अपने को सेंटर से एक पी पॉइंट है मेरा, इसके ऊपर क्या फाइंड आउट करनी है, electric field intensity find out करनी है। इसके तीन केस बनते हैं। पहला केस होता है भाई जो ये मेरा पी पॉइंट है स्फीयर से बाहर लाई करे। दूसरा केस बनता है जब मेरा ये जो स्फीयर है, जो ये पॉइंट है स्फीयर के सरफेस के ऊपर लाई करे। और तीसरा केस बनता है जब मेरा पॉइंट स्फीयर के अंदर लाई करे। ठीक है, मैं केस पॉइंट वाइज आप लोगों को क्या करता हूँ, डिस्कस करता हूँ। तो सबसे पहले आप मान लेते हैं भाई जो अपना फर्स्ट केस है, case first, P lies outside the sphere, P lies outside the sphere। ठीक है, जब मेरा जो P है वो कहां लाई करता है, आउटसाइड द स्फीयर। तो इसके लिए थ्योरी क्या लिखनी है भाई, थ्योरी आप लोगों को लिखनी है कि सबसे पहले आप मानते हैं एक होलो स्फीयर, spherical शेल या कंडक्टिंग स्फीयर। मान लेते हैं इसका रेडियस कितना है, r। ठीक है, इसका रेडियस आपने कितना मान लिया, जो इसका रेडियस है वो क्या मान लिया, r। और इसके अंदर जो ये चार्ज है ना ये कितना है, q। ठीक है, ये मैंने चार्ज कितना मान लिया, q। उसके बाद आप मान के चलते हैं कि P point है जहां पर अपने को क्या करना है, electric field intensity find out करनी है। तो P point के ऊपर electric field intensity find out करने के लिए सबसे पहले आप क्या करते हैं, गॉसियन सरफेस बनाते हैं। ठीक है, उसके बाद आप क्या करेंगे, गॉस थ्योरम अप्लाई करेंगे। तो यही चीज मैंने यहां पर लिखी हुई है, conducting a spherical shell, hollow स्फीयर या conducting sphere having charge Q, charge कितना है Q, radius कितना है R, let P be the point at distance R, ठीक है। जो ये P point है ये मैंने क्या मान लिया भाई, ये कितने डिस्टेंस के ऊपर है, इसका जो डिस्टेंस है वो मेरे पास क्या है, small r। Let P be the point at distance r from the center of sphere, where we have to find out electric field. In order to find out electric field intensity at P point, we have to draw a Gaussian surface, we have to draw a Gaussian surface of radius r passing through P point, ठीक है। यही मैंने आप लोगों को बताया था भाई। सबसे पहले आप क्या करते हैं, पॉइंट देखते हैं और उस, उस पॉइंट के अकॉर्डिंग उसके बाद आप क्या बनाते हैं, गॉसियन सरफेस बनाते हैं। तो इसका जो गॉसियन सरफेस बनेगा भाई वो भी क्या बनेगा, स्फेरिकली बनेगा, ठीक है। क्या बनेगा, स्फेरिकली बनेगा। तो ये मैं बना देता हूं, ये क्या बनेगा, स्फेरिकल बनेगा। तो पहला केस आप क्या लेके चल रहे हैं, जो मेरा ये P point है ना, ये लाई करता है कहां पर, आउटसाइड the sphere. तो उस केस में अप्लाइंग गॉस थ्योरम, सबसे पहले चार्ज एनक्लोज लिख लो भाई, charge enclosed by the surface, by the surface कितना है भाई, charge enclosed by the surface, उसकी वैल्यू है मेरे पास Q, ठीक है। ये सरफेस है, इस सरफेस के अंदर चार्ज कितना है Q, यही अपने को गॉस थ्योरम बताती है ना कि ये क्लोज सरफेस के अंदर चार्ज कितना है Q, ठीक है। उसके बाद क्या करते हैं, अप्लाइंग गॉस थ्योरम। आप लोगों को भाई सेम टू सेम लिख के आना है, applying Gauss theorem, applying Gauss theorem. अब गॉस थ्योरम क्या बोलती है, total flux enclosed by a closed surface, total flux enclosed by a closed surface is equal to Q enclosed, ठीक है। क्या लिखते हैं, Q enclosed upon epsilon naught, ठीक है। ये अपने पास क्या है, गॉस थ्योरम है। गॉस थ्योरम क्या बोलती है, total flux enclosed by a closed surface is equal to one by epsilon naught times charge enclosed by it, ठीक है। तो डिफरेंशियल एरिया के लिए सबसे पहले क्या करते हैं, यहाँ पर एक छोटा सा एरिया कट करते हैं आप। अब इसके अंदर Electric field देखते हैं, Electric field positive positive कुछ इस तरह से होगी। सिमिलरली जब आप डिफरेंशियल एरिया लेते हैं तो उसकी वैल्यू मैंने क्या मान ली, डीए मान ली, ठीक है। इस छोटे से डिफरेंशियल एरिया की क्या वैल्यू मान ली, डीए। अगर मैं इसको क्या कर दूं, इंटीग्रेट कर दूं, तो ये छोटे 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 सारे क्या हो जाएंगे, ऐड हो जाएंगे, ठीक है। जनरली इंटीग्रेशन का मतलब क्या होता है, ये छोटे छोटे पार्ट जितने भी है ना, इनको आप क्या कर देते हैं, ऐड कर देते हैं, ठीक है। एक छोटा पार्ट कट करेंगे और उन सारे छोटे पार्ट्स को क्या कर देंगे, इंटीग्रेशन के थ्रू क्या कर देते हैं, ऐड कर देते हैं। जो मेरे पास चार्ज के कारण, यानी कि इस स्मॉल चार्ज के कारण जो Electric field intensity होगी वो मैं इंटीग्रेशन के थ्रू पूरे के ऊपर निकाल देंगे, ठीक है। तो अब क्या करते हैं, क्यू एनक्लोज अपना क्यू है, वैल्यू पुट करो, E D A is equal to Q enclosed, कितना है मेरे पास, Q upon epsilon naught, Q upon epsilon naught. इसको मैं मान लेता हूं इक्वेशन नंबर फर्स्ट, ठीक है। केस क्या लेके चले हैं, जब मेरा पी पॉइंट कहां लाई करता है, आउटसाइड द स्फीयर। अब उसके बाद देखो भाई, differential area, electric field constant, वो तो कांस्टेंट है, वेरिएबल क्या है, ई, डीए के डीओ को, सॉरी डीए को क्या करते हैं, इंटीग्रेट करते हैं क्यू बाय एप्सिलॉन नॉट, ठीक है। इंटीग्रेशन से डेरिवेशन कैंसिल हो जाता है, तो यहाँ पर क्या आएगा, E A is equal to Q upon epsilon naught, ठीक है। ये मेरे पास क्या होगी, इक्वेशन नंबर सेकंड। अब आप लोगों को पता है भाई ए क्या है, एरिया। ए किसको रिप्रेजेंट करता है, एरिया को। और स्फीयर का एरिया क्या होता है, एरिया ऑफ स्फीयर, आप लोगों को पता होगा। एरिया ऑफ स्फीयर मेरे पास आता है, एरिया ऑफ स्फीयर ये होता है भाई, अगर जो मेरे पास स्फीयर है उसका रेडियस अगर आर है तो ये मेरे पास क्या होगा, फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है। रेडियस क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर. अब जो मैं स्फीयर लेके चलाऊं भाई, इसका रेडियस क्या है, इसका रेडियस है छोटा आर, तो एरिया क्या हो जाएगा, E is equal to, sorry E as it is, area की वैल्यू रखेंगे four pi r square is equal to Q by epsilon naught, ठीक है। Four pi r square Q by epsilon naught. अब इसको उस साइड लेके जाओ तो ई की वैल्यू क्या आ जाएगी, ई आ जाएगा Q by four pi epsilon naught, four pi epsilon naught into r square. तो ये मेरे पास क्या आ गई भाई, ये मेरे पास Electric field intensity आ गई one by four pi epsilon naught Q by r square. ये मेरे पास क्या आ गई भाई, Electric field intensity आ गई, किसके कारण, स्फीयर के सेंटर से आपने जो आर डिस्टेंस लिया था पी पॉइंट के ऊपर क्या फाइंड आउट करनी थी, Electric field intensity, ठीक है। किसके कारण, इस चार्ज के कारण। तो अपने पास कितनी आई है, one by four epsilon naught Q by r square. ये क्या आ गई, पी पॉइंट के ऊपर मेरे पास क्या आ गई, इलेक्ट्रिक फील्ड, बोलो Electric field intensity, ठीक है। Case number second, case second, अभी आप क्या लेके चले थे, जो मेरा पी पॉइंट है वो कहां लाई करता है, at r distance. Second case, if P lies on the surface of sphere, P lie on the surface of sphere, P lies on the surface of sphere. Book के अंदर एक चीज और बता रखी है, वो मेरे पास प्रीवियस केस में भी बहुत सारे स्टूडेंट्स के डाउट आए थे, एक बारी वो और देख लो। जर्नली ये अपने पास जो फॉर्म आई है ना भाई, ये जो मेरे पास फॉर्म आई है ये कौन सी फॉर्म है, ये मेरे पास स्केलर फॉर्म है। कौन सी फॉर्म है, स्केलर फॉर्म है, ठीक है। बुक के अंदर एक स्टेप और बोल रखा है और उसके आगे लिखा हुआ है वेक्टर फॉर्म। तो मैं आप लोगों को बता दूं, ये चीज याद रखना भाई, बहुत काम आने वाली है आगे। अपने को स्केलर फॉर्म से क्या करना है, स्केलर फॉर्म से वेक्टर फॉर्म में किसी भी चीज को क्या करना है, कन्वर्ट करना है। स्केलर फॉर्म से वेक्टर फॉर्म में अगर किसी भी चीज को कन्वर्ट करना है तो मैं क्या करता हूं, स्केलर को, जो मेरी स्केलर फॉर्म है उसको मल्टीप्लाई कर देता हूं किसके साथ, यूनिट वेक्टर के साथ। किसके साथ मल्टीप्लाई कर देता हूं, यूनिट वेक्टर के साथ। अब बात आती है यूनिट वेक्टर क्या होता है। यूनिट वेक्टर यानी कि आर, और इसके ऊपर अगर ये कैप लगा दी जाए ना तो इसको आप बोलते हैं यूनिट वेक्टर, ठीक है। आर के ऊपर कैप लगा दी, इसका मतलब क्या है, यूनिट वेक्टर, और इसकी वैल्यू होती है R vector by magnitude of R vector, ठीक है। वैल्यू क्या होती है, आर यूनिट वेक्टर की वैल्यू क्या होती है, R vector upon magnitude of R vector, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे सुन लो, अगर मेरे पास आर वेक्टर है एक्स आई कैप, या मैं डायरेक्ट ही लिख लेता हूँ one I cap plus two J cap plus three K cap. मेरे को क्या करना है, यूनिट वेक्टर निकालना है। तो यूनिट वेक्टर कैसे निकालेंगे, ऊपर लिख देंगे जो आर वेक्टर है उसको, और इसकी डिवाइड कर देंगे किससे, इसका मैग्नीट्यूड से। मैग्नीट्यूड कैसे निकालते हैं, अंडर द रूट वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर। वैल्यू क्या आ गई, थ्री का स्क्वायर नाइन, थर्टीन, फोर, यानी कि अंडर रूट फोर्टीन। ये मेरे पास क्या हो गया, आर कैप हो गया, ठीक है। तो जनरली आप लोगों को क्या करना है, जो मेरी स्केलर फॉर्म है ना इसको मल्टीप्लाई कर देना है किसके साथ, जो मेरे पास पोजीशन वेक्टर है, जो मेरे पास क्या है पोजीशन वेक्टर, उसके यूनिट कैप से क्या कर देना है, मल्टीप्लाई कर देना है। तो ये देखो, ये मेरी कौन सी फॉर्म है, स्केलर फॉर्म। तो इसकी वेक्टर फॉर्म कैसे बनेगी भाई, अगर मैं ई, ठीक है, इस ये मैंने जो लगाई है ना, इसका मतलब क्या होता है, वेक्टर फॉर्म, ठीक है। इसको ये वेक्टर फॉर्म में है, आप स्केलर फॉर्म में निकाल रहे हैं, ठीक है। तो वेक्टर फॉर्म क्या होगी, one by four epsilon naught Q by R square और इनटू में आर कैप, ठीक है। जो ये डिस्टेंस होता है ना, इसी के आर कैप से मल्टीप्लाई की जाती है। तो ये मेरे पास क्या आ गई, ये मेरे पास इसकी वेक्टर फॉर्म आ गई। तो इसके अंदर भी बहुत सारे स्टूडेंट्स को डाउट था, तो एक बार इसको भी देख लेना। जनरली कुछ नहीं होता, स्केलर फॉर्म को आप क्या करते हैं, आर कैप से मल्टीप्लाई कर देते हैं, यूनिट वेक्टर से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो मेरे पास क्या आ जाती है, वेक्टर फॉर्म आ जाती है। उसके बाद केस सेकंड की बात की जाए तो केस सेकंड मेरे पास है भाई, अगर जो मेरा पी पॉइंट है वो लाई करता है on the surface, on the surface of sphere, कहां लाई करता है, सरफेस के ऊपर। तो एक चीज बताओ, अगर ये वाला पॉइंट मैं यहां ले आता हूं, ठीक है, क्या करता हूं, जो ये वाला पॉइंट है ये मेरे पास स्फीयर है, ठीक है, इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, अगर इसको मैं यहां ले आता हूं तो सेंटर से इसका डिस्टेंस कितना हो जाएगा, कैपिटल आर। तो मैं लिख सकता हूं भाई जो मेरा डिस्टेंस है, जो ये वाला डिस्टेंस है, ये किसके बराबर हो जाएगा, रेडियस के। कहां पर लाई कर रहा है, on the surface, on the surface कर रहा है। तो यहां पर क्या होगा भाई, जो मेरे पास कैपिटल आर है या जो स्मॉल आर है वो किसके बराबर हो जाएगा, कैपिटल आर के, ठीक है। तो इसके अंदर जस्ट क्या करो, स्मॉल आर की जगह कैपिटल आर रख दो, क्योंकि नीचे आप क्या लेके चले थे, आर का स्क्वायर। आर क्या था, जब पी आउटसाइड लाई कर रहा था, जब ऑन द सरफेस लाई करेगा तो जो ये आर है ये किसमें चेंज हो जाएगा, कैपिटल आर में। तो इसकी जो स्केलर फॉर्म है वो क्या आएगी, वो आएगी ई is equal to E is equal to one by four epsilon naught, one by four epsilon naught Q by में कैपिटल आर स्क्वायर, क्योंकि जो रेडियस ऑफ स्फीयर है वो कितना हो जाएगा आर। और इसकी वेक्टर फॉर्म की बात की जाए तो वेक्टर फॉर्म जनरली इसकी क्या होगी भाई, E vector one by four epsilon naught Q by R square और मल्टीप्लाई कर देंगे आर कैप से, ठीक है, कैपिटल आर कैप से। तो जनरली कैप किस यूनिट वेक्टर से मल्टीप्लाई करते हैं, जो डिस्टेंस है ना नीचे वाला उसी के यूनिट वेक्टर से क्या कर देते हैं मल्टीप्लाई। तो मेरे पास ये क्या हो जाएगी स्केलर फॉर्म, ये मेरे पास क्या हो जाएगी वेक्टर फॉर्म, ठीक है। उसके बाद जो मेरे पास नेक्स्ट केस आता है भाई वो आता है केस नंबर थ्री। ये आप लोगों को एग्जाम के अंदर पॉइंट एज इट इज लिख के आने होते हैं, ठीक है। When P lies, P lies inside the surface, P lies inside the sphere, ठीक है। मैं कैमरे में देख लेता हूं, इस साइड आप लोगों को दिखाई दे रहा है क्या? When P lies inside the sphere दिखाई दे रहा है भाई। जब मेरा जो P है ना वो लाई करे कहां पर, इनसाइड द स्फीयर, तो उस केस में आप क्या करेंगे, देखो ये मेरे पास स्फीयर है, इसके ऊपर चार्ज कहां प्रेजेंट है, सरफेस के ऊपर, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, इनसाइड मान लेते हैं कि ये एक्स डिस्टेंस के ऊपर लाई करता है P पॉइंट, ठीक है। सब उसके बाद आप क्या करेंगे, गॉसियन सरफेस निकालेंगे, गॉसियन सरफेस बनाएंगे, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, Gauss theorem apply, Gauss theorem. अब गॉस थ्योरम क्या बोलती है, गॉस थ्योरम बोलती है भाई total flux enclosed by a closed surface is equal to one by epsilon naught times Q enclosed. अब एक चीज बताओ भाई मेरे को, इस सरफेस के बाहर चार्ज प्रेजेंट है, ठीक है। गॉसियन सरफेस क्या बना, ये डॉटेड वाला अपना क्या है, गॉसियन सरफेस, और गॉसियन सरफेस के अंदर जो मेरे पास चार्ज प्रेजेंट है उसकी वैल्यू क्या है, क्यू एनक्लोज्ड की वैल्यू कितनी है, जीरो, यानी कि इसके अंदर तो कोई चार्ज है ही नहीं, इसके चार्ज कहाँ है, बाहर है। तो सरफेस के अंदर चार्ज कितना है, जीरो। तो यहाँ पर वैल्यू पुट करो भाई, मेरे पास E D A is equal to Q enclose zero by epsilon naught, ये क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। E D A is equal to zero, तो ई की वैल्यू कितनी आ गई, जीरो आ गई भाई। ई की वैल्यू क्या आ गई, जीरो। तो ये जनरली मेरे पास क्या है भाई, ये मेरे पास वैल्यू आ गई किसकी, Electric field इंटेंसिटी की, कहां पर, जब जो मेरा पॉइंट है P इनसाइड लाई करता है, ठीक है। तीन केस थे, कंफ्यूज नहीं होना है। पहली बात, अगर जो मेरा P पॉइंट है लाई करता है कहां पर, आउटसाइड, तो सबसे पहले आप लोगों को थ्योरी पार्ट करना होता है और एक चीज का ध्यान रखना होता है, इसके अंदर जो लैंग्वेज यूज की है ना आज तक जो एग्जाम में, जहां तक मैंने एग्जाम देखे उसके अंदर ये तीन पॉइंट यूज करता है कि Electric field फाइंड आउट कर दो एक पॉइंट के ऊपर due to uniformly charge spherical shell या होलोस्फेयर या कंडक्टिंग स्फीयर, इन तीनों में से एक वर्ड दिया मिलेगा आप लोगों को और ये सारे डेरिवेशन आप लोगों को उसके अंदर करने होंगे, ठीक है।
तो एक बार रिपीट कर देते हैं। सबसे पहले आप क्या करते हैं, जो भी इनमें से स्फेरिकल सेल दिया है तो स्फेरिकल सेल लिखेंगे, होलो स्फीयर दिया है होलो स्फीयर, कंडक्टिंग स्फीयर दिया है कंडक्टिंग स्फीयर। उसके बाद क्या करते हैं, आप मान लेते हैं कि जो ये कंडक्टिंग स्फीयर है इसके ऊपर चार्ज कितना है क्यू, और इसका रेडियस क्या है आर है। एक पी पॉइंट है जहां पर अपने को क्या करनी है, let P be a point where we have to find out, let P be a point at distance r from the centre of sphere where we have to find out electric field intensity. In order to find out electric field intensity at point P we have to draw Gaussian surface. ठीक है, यहां तक मैंने ये बता दिया। उसके बाद आप क्या करते हैं, तीन केस बन सकते हैं भाई। पहला केस क्या हो सकता है, ठीक है, अपने को पता नहीं है पी कहाँ लाई कर रहा है, तो इसके तीन केस बनते हैं। पहला, अगर पी मेरे पास कहाँ लाई करता है, आउटसाइड द स्फीयर। सेकंड, अगर मेरे पास जो पी है वो लाई करता है कहां पर, ऑन द सरफेस, और तीसरा इनसाइड लाई करता है। ठीक है, तो सबसे पहले अपन ने क्या किया था, जब पी मेरा बाहर था, जो डिस्टेंस मानना था कितना था, आर, छोटा आर। ठीक है, फिर मैंने क्या किया, गॉस थ्योरम अप्लाई की। गॉस थ्योरम अप्लाई करने के बाद क्यू एनक्लोज्ड की वैल्यू निकाली, कितनी थी, क्यू। उसके बाद गॉस थ्योरम लगा दी, गॉस थ्योरम लगाने के बाद इसकी ए की वैल्यू पुट कर दी। एरिया ऑफ स्फीयर क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर, यानी कि डिस्टेंस का स्क्वायर, और डिस्टेंस कितना है आर, यानी कि छोटे आर का स्क्वायर, ई की वैल्यू अपन ने निकाल दी। उसके बाद जब आप स्केलर को वेक्टर फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं तो जनरली क्या करते हैं, जो ये पोजीशन वेक्टर होता है ना आर, इसके यूनिट वेक्टर से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो मैंने यूनिट वेक्टर से मल्टीप्लाई कर दिया। ठीक है, उसके बाद सेकंड केस क्या है, जब मेरा P on the surface lie करता है तो उस केस में क्या होगा, जो ये छोटा आर है ना किसके बराबर हो जाएगा, इस आर के बराबर हो जाएगा। ठीक है, सेकंड पॉइंट में क्या कर रहा है, अगर जो मेरा पी पॉइंट है स्फीयर के सरफेस के ऊपर लाई करता है, तो सरफेस के ऊपर लाई करता है तो ये छोटे आर की वैल्यू क्या हो जाएगी, बड़े आर के। तो मैंने लिखी छोटा are is equal to R और इसके अंदर डायरेक्ट वैल्यू पुट कर दी। बट एक चीज याद रखना, जब आप एग्जाम में सोल्व करोगे ना इसको, तो आप लोगों को ये सारे स्टेप दोबारा से करने हैं। ठीक है, are is equal to R, तो स्केलर से मैंने क्या कर दिया, वेक्टर फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया, छोटे आर की जगह बड़ा आर रख दिया। उसके बाद जब मैं पी पॉइंट मान लेता हूं इनसाइड द स्फीयर लाई करता है, तो उस केस में क्या होगा भाई, देखो गॉसियन सरफेस के अंदर कितना चार्ज एनक्लोज है यही फाइंड आउट करना होता है ना। तो गॉसियन सरफेस के अंदर कितना चार्ज है, Q, Q is equal to zero. बाहर कितना है, बड़ा क्यू, अंदर कितना है, छोटा क्यू। तो गॉस थ्योरम अप्लाई की, क्यू एनक्लोज्ड की वैल्यू क्या थी, जीरो, मैंने पुट कर दी। जीरो पुट करने के बाद E D A is equal to zero, तो ई की वैल्यू क्या आ गई, जीरो आ गई। तो ये मेरे पास क्या आ गया भाई, ये मेरे पास क्या आ गई, वैल्यू आ गई किसकी, Electric field intensity की, outside the sphere, on the surface और इनसाइड द स्फीयर। ठीक है, इसी से रिलेटेड सेम टू सेम एक कंसेप्ट और है, वो मैं आप लोगों को बता देता हूं, इसको एक बारी लिख लें।
अब इसके अंदर थोड़ा सा चेंज होगा, आपकी बुक के अंदर जो दे रखा है भाई वो दे रखा है, अगर मेरे पास जो चार्ज है वो यूनिफॉर्मली सॉलिड स्फीयर हो जाए, ठीक है, यूनिफॉर्मली चार्ज सॉलिड स्फीयर, मैं लिख लेता हूँ uniformly charge solid sphere, uniformly charged solid sphere, ठीक है। अब इस केस में जो लैंग्वेज यूज करता है वो आप लोगों को बोल देता है सॉलिड नॉन कंडक्टिंग स्फीयर, ठीक है, सॉलिड स्फीयर बोल देगा या सॉलिड नॉन कंडक्टिंग स्फीयर, ठीक है, सॉलिड नॉन कंडक्टिंग स्फीयर, इन दोनों में से एक वर्ड आप लोगों को दिया होगा, तो उस केस में आप लोगों को क्या करना होगा वो अभी आप बात कर लेते हैं। अब इसने बोला है जो मेरा स्फीयर है वो कैसा है, सॉलिड है, तो सॉलिड है तो उस केस में एक चीज होगी भाई, ये देखो होलो के केस में क्या होता है, जो मेरा चार्ज डिस्ट्रीब्यूट होता है ना वो ओवर द सरफेस होता है, बट सॉलिड के केस में इसके अंदर चार्ज होगा भाई, कहाँ होगा, इसके अंदर चार्ज होगा, ठीक है, इसके अंदर क्या होगा, चार्ज होगा। तो आप लोगों को मैं बता दूं इसके जो दो केस है ना, फर्स्ट और सेकंड, ये सेम टू सेम रहने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं मान लेता हूं कि जो मेरा पी पॉइंट है ना वही है, क्यू मैंने क्या मान लिया, चार्ज मान लिया, आर क्या है, इसका रेडियस है, ठीक है, रेडियस कितना मान लिया, आर मान लिया। तो सबसे पहले इसके सेंटर से आप क्या करते हैं, एक पॉइंट दे रखा है आर, उसके ऊपर क्या करते हैं, एक पॉइंट दे रखा है P at distance R from the centre of sphere, where we have to find out electric field intensity. In order to find out electric field intensity at point P, we have to draw Gaussian surface. तो सबसे पहले क्या बनाते हैं, गॉसियन सरफेस बनाते हैं, तो बनाओ गॉसियन सरफेस। तो गॉसियन सरफेस बनाएंगे तो ये सेम टू सेम स्टेप होने वाले हैं भाई, ठीक है, सेम टू सेम स्टेप होने वाले हैं, ये सारी चीजें सेम टू सेम रहने वाली है, ठीक है। इसको लिख लो आप एक बारी, हो गया इतना। अब सेकंड केस मेरे पास क्या है, स्केलर फॉर्म यही आएगी, वेक्टर फॉर्म भी यही आएगी। सेकंड पॉइंट क्या है, अगर जो मेरा ये आर है ना ये कहां पर आ जाए, यानी कि जो पॉइंट है मेरा स्फीयर के सरफेस के ऊपर आ जाए, तो उस केस में भी फॉर्मूला क्या रहेगा, सेम टू सेम रहेगा, ठीक है। इसके अंदर जो चेंजेस आते हैं ना वो इनसाइड वाले के अंदर आते हैं, ठीक है, दोनों के अंदर जो चेंजेस आते हैं कहां पर आते हैं, इनसाइड वाले के अंदर। तो अब बात कर लेते हैं, जब मेरा पी पॉइंट कहां लाई करता है, इनसाइड द स्फीयर लाई करता है, तो उस केस में क्या होगा।
तो इसके अंदर क्या होगा एक बार ध्यान से देख लेना भाई, मैं डायग्राम बनाता हूं, डायग्राम समझ में आना जरूरी है। तो ये मैंने क्या किया भाई, सबसे पहले एक सॉलिड स्फीयर ले लिया, ठीक है। इसके अंदर चार्ज कितना है, प्लस प्लस प्लस, ठीक है। उसके बाद इसका ये सेंटर पॉइंट है, इसका जो मैंने रेडियस माना है भाई वो कितना है, कैपिटल आर, ठीक है। अब मैं क्या बोल रहा हूं, जो मेरा पी पॉइंट है ना वो इनसाइड द सरफेस है, इनसाइड द सरफेस है तो उसके लिए सबसे पहले अपने को क्या बनाना पड़ेगा, गॉसियन सरफेस। क्या बनाना पड़ेगा, गॉसियन सरफेस, ठीक है। तो मैंने ये क्या बना लिया, गॉसियन सरफेस बना लिया। अब इसके अंदर थ्योरी आती है भाई, थ्योरी जनरली क्या है वो ध्यान से सुन लेना। Four by three pi r cube volume contain, volume contain charge Q, charge Q. तो फोर बाई थ्री, देखो ध्यान से सुनना, जो ये मेरी वॉल्यूम है ना स्फीयर की, जो चार्ज होगा कहां पर डिस्ट्रीब्यूट हो, डिस्ट्रीब्यूट होगा, ओवर इट्स वॉल्यूम। पहले केस में कहा था सरफेस के ऊपर, बट इस केस में कहा होगा ओवर इट्स वॉल्यूम। तो मैं बोल रहा हूं four by three pi r cube जो वॉल्यूम है वो कंटेन करती है कितना चार्ज, क्यू चार्ज कंटेन करती है, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूं, जो मेरा पी पॉइंट है वो लाई करता है भाई एक्स डिस्टेंस के ऊपर, ठीक है। जो मेरा पी पॉइंट है वो लाई करता है कहां पर, इसके ऊपर। तो अब मैं बोल सकता हूं यहां से जो मेरी यूनिट वॉल्यूम होगी, इस लाइन से बोल सकता हूं जो यूनिट वॉल्यूम होगी, यूनिट वॉल्यूम कंटेन चार्ज, कितना चार्ज कंटेन करेगी भाई, वो कंटेन करेगी Q upon four by three pi r cube, ठीक है। ये कहां गया, यूनिट वॉल्यूम, यानी कि एक यूनिट के अंदर ये वाला चार्ज होगा, ठीक है। एक यूनिट के अंदर क्या होगा, ये वाला चार्ज होगा। तो अब क्या करते हैं आप, इस वॉल्यूम के लिए निकालते हैं। तो four by three pi x square volume contain, volume contain charge, कितना चार्ज कंटेन करेगी, Q four by three pi r cube into four by three pi x square, ठीक है। ये चीजें मैं जानता हूं आप लोगों को थोड़ी अजम नहीं होगी, तो एक बारी दोबारा से देख लो। इसको रफ कर रहा हूं भाई, एक बारी रफ कर देता, कर देते हैं सारा, उसके बाद लिखते हैं, ठीक है। मैं एक बार ये डायग्राम देख लेता हूं, आप लोगों को दिखाई दे रहा है क्या? हाँ दिखाई दे रहा है। तो सबसे पहले मैंने क्या माना भाई, जो मेरी वॉल्यूम है, जो स्फीयर के अंदर चार्ज डिस्ट्रीब्यूट है, सॉलिड स्फीयर की खास बात क्या होती है, जो इसके अंदर चार्ज डिस्ट्रीब्यूट होगा ना वो कहां पर होगा, ओवर इट्स वॉल्यूम। तो मैं लिख सकता हूं Four by three pi r cube volume contain charge, कितना चार्ज कंटेन करती है, वो चार्ज कंटेन करती है भाई क्यू, ठीक है। उसके बाद यहां से अगर आप यूनिट वॉल्यूम की वैल्यू निकालते हैं, यूनिट वॉल्यूम, ठीक है, तो वन वॉल्यूम में चार्ज कितना होगा, ये उसके डिवाइड में चला जाएगा। यूनिट वॉल्यूम कंटेन चार्ज, कितना चार्ज कंटेन करेगी, Q upon four by three pi r cube, ठीक है। अब मैं क्या करता हूं, ये तो मेरा आ गया यूनिट वॉल्यूम, यानी कि इसकी एक यूनिट के अंदर कितना चार्ज है, Q by four by three pi r cube. तो अब मेरे को क्या करना है, जनरली इस गॉसियन सरफेस के अंदर चार्ज निकालना है, कितना एनक्लोज है, तो उसके लिए मेरे को क्या करना होगा, four by three pi x square volume, sorry pi x cube आएगा, ठीक है। वॉल्यूम कंटेन चार्ज, कितना चार्ज कंटेन करेगी, अगर मैं यूनिट चार्ज जो मेरे पास यूनिट वॉल्यूम के अंदर चार्ज है उसकी मल्टीप्लाई कर देता हूं किसके साथ, four by three pi x cube के साथ। यानी कि देखो एक यूनिट के अंदर आपने चार्ज निकाल लिया, ये मेरे पास क्या है, एक यूनिट, तो इसके अंदर टोटल कितने यूनिट बनेगी, जो इसकी वॉल्यूम है, वॉल्यूम इंटू एक यूनिट, ये मेरे पास क्या आ जाएगा, चार्ज एनक्लोज्ड आ जाएगा। इसको सोल्व करो, इसको सोल्व करेंगे तो ये मेरे पास आएगा फोर बाई, सोल्व करो, वो ये थ्री ऊपर चला गया, नीचे क्या बच गया, पाई आर स्क्वायर इंटू में four by three pi x cube, pi से पाई गया, फोर से फोर गया, थ्री से थ्री गया, बच गया क्या मेरे पास, ये बच गया क्यू अपॉन आर स्क्वायर और यहाँ पर एक्स क्यूब। ये मेरे पास क्या आ गया, क्यू एनक्लोज्ड आ गया, ठीक है। ये मेरे पास क्या आ गया, क्यू एनक्लोज, मैं लिख देता हूं भाई, क्यू एनक्लोज्ड आ गया मेरे पास, ठीक है। ये मेरे पास क्या आ गया, क्यू एनक्लोज्ड। अब एक काम करो, अपने को चार्ज एनक्लोज का पता लग गया तो गॉस थ्योरम अप्लाई करो, apply Gauss theorem, apply Gauss theorem. अब गॉस थ्योरम क्या बोलती है, ई ए, मैं डायरेक्ट वैल्यू पुट कर रहा हूं भाई, ए क्या होता है मेरे पास, four pi x square is equal to charge enclose कितना है, Q x cube r square into में अपॉन में क्या आता है, एप्सिलॉन नॉट, ठीक है। तो यहां से ई की वैल्यू क्या आ जाएगी, ई की वैल्यू आ जाएगी one by four epsilon naught, ऊपर है Q x cube upon r square और एक्स स्क्वायर, ठीक है। एक बार फिर से कर देता हूं, लगता है कईयों को समझ में नहीं आया, तो देखो सारे स्टेप कर देते हैं भाई आप लोगों के लिए। जनरली गॉस थ्योरम क्या बोलती है, total flux enclosed by a closed surface is equal to one by epsilon naught times charge enclosed by it, ठीक है, चार्ज एनक्लोज्ड बाय इट। तो ये मेरे पास क्या होता है, ई, इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो ए आ जाएगा। क्यू एनक्लोज्ड कितना आया है मेरे पास, ये आया है Q x cube by R square into upon में क्या आएगा, एप्सिलॉन नॉट, ठीक है। क्यू एनक्लोज्ड की वैल्यू रख दी और अपॉन में एप्सिलॉन नॉट। अब एक चीज बताओ, ये मेरे पास क्या है, एरिया, और स्फीयर का एरिया क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर। तो वैल्यू पुट करो भाई, एरिया की जब मैं वैल्यू पुट करता हूं E is equal to four pi R square is equal to x cube R square epsilon naught, ठीक है। अब मैं इसको यहां पर लिख लेता हूं, ई की वैल्यू क्या आ गई, फोर पाई आर स्क्वायर को इस साइड लेके आ गया, फोर पाई, सॉरी मैंने गलत लिख दिया, एक्स स्क्वायर आएगा, ठीक है, फोर पाई एक्स स्क्वायर, क्योंकि अपने को क्या करना है, एरिया निकालना है, और एरिया किसका लिखते हैं आप, जो गॉसियन सरफेस का है। और इस केस में जो मेरे पास गॉसियन सरफेस का रेडियस है वो क्या आएगा, एक्स। तो इस केस में जो मेरे पास एरिया है वो क्या हो जाएगा, मेरे पास एरिया हो जाएगा फोर पाई एक्स स्क्वायर, ठीक है, एरिया क्या हो जाएगा, फोर पाई एक्स स्क्वायर। तो मैं इसको इसके नीचे ले जाता हूँ, ई को इस साइड छोड़ दिया, ई इंटू आएगा, ठीक है, इक्वल टू नहीं आएगा, ई इंटू एरिया क्या है, four pi x square is equal to Q, ये मेरे पास charge enclose upon epsilon naught. तो ई की वैल्यू यहां से क्या आ जाएगी, ई की वैल्यू आ जाएगी Q x cube R square epsilon naught. अब फोर पाई एक्स स्क्वायर को इस साइड लेके आऊंगा तो ये किसका हो जाएगा, डिवाइड में आ जाएगा। अब देखो एक्स स्क्वायर से ये दो कट गया, एक एक्स बच गया, तो मैं ई को लिख सकता हूं भाई वन बाई फोर पाई लिखा, फिर एप्सिलॉन नॉट लिखा, Q x by R square, ठीक है, Q x by R square. तो ये मेरे पास क्या आ गई भाई, Electric field इंटेंसिटी आ गई, कहां पर, पी पॉइंट के ऊपर। जब मेरा ये जो ये पी पॉइंट है कहां पर लाई करता है, इनसाइड द स्फीयर. अब मैं एक बारी और रिपीट कर देता हूं, जब आउटसाइड लाई करता है, ये ऑन द सरफेस लाई करता है, वो आप लोगों को पता चल गई। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूं, इस वॉल्यूम के अंदर चार्ज मान लिया अपन ने कितना है, क्यू, ठीक है। तो यूनिट वॉल्यूम के अंदर चार्ज निकालेंगे, ठीक है, कितने के अंदर, यूनिट वॉल्यूम के अंदर चार्ज निकालेंगे, तो ये वाली चीज क्यू के डिवाइड में चली जाएगी। तो मेरे को पता लग गया भाई जो ये सारी यूनिट है ना, इन सभी की वैल्यू क्या है, इन सभी की वैल्यू आ गई Q upon four by three pi R cube. अब मेरे को क्या करना है, इसकी वैल्यू निकालनी है, ठीक है। एक यूनिट की वैल्यू मिल गई, अब मेरे को इसकी वैल्यू निकालनी है। तो इसकी वैल्यू निकालने के लिए four by three pi x cube से क्या कर दूंगा, मल्टीप्लाई, तो मेरे पास ये क्या आ जाएगा, क्यू एनक्लोज। क्यू एनक्लोज आने के बाद मैंने क्या किया, गॉस थ्योरम अप्लाई की। गॉस थ्योरम क्या बोलती है, E D A is equal to one by epsilon naught Q enclose. Q enclose की वैल्यू क्या आई थी, वो मैंने यहाँ पर रख दी upon epsilon naught E A. A generally क्या होता है, एरिया, किसका, गॉसियन सरफेस का। तो ये मेरे पास क्या है, गॉसियन सरफेस, कैसा है, स्फेरिकल। स्फेरिकल का एरिया क्या होता है, four pi x square. X क्यों लिया, क्योंकि मेरे को गॉसियन सरफेस का एरिया लिखना होता है। किसका लिखना होता है, गॉसियन सरफेस का एरिया। और गॉसियन सरफेस का एरिया लिखने के लिए रेडियस कितना मान के चले हैं, एक्स। तो four pi x square is equal to Q x cube upon R square epsilon naught. यहां से ई की मेरे पास ये वैल्यू आ गई, ठीक है।
अब आप लोग कहोगे अगर अपने को इसका वेक्टर फॉर्म लिखना है तो क्या करेंगे, मैं आप लोगों को कहूंगा सिंपल सी बात है, यूनिट वेक्टर से क्या कर दो, मल्टीप्लाई कर दो, Q X upon R square into में आर कैप, ठीक है। ये इसकी क्या हो जाएगी, वेक्टर फॉर्म हो जाएगी, ठीक है। ये मेरे पास क्या आई थी, स्केलर फॉर्म, ये मेरे पास क्या आई थी, स्केलर फॉर्म, ये मेरे पास थी स्केलर फॉर्म, ये मेरे पास क्या आ गई, वेक्टर फॉर्म। तो ये कहानी थी भाई, यहां से क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। तो ये जो दो डेरिवेशन है ना, यहां से क्वेश्चन आने के चांसेस मान के चलो 90% है, ठीक है, 90 से 95% यहां से क्वेश्चन आता है। तो आप लोग इन टॉपिक्स को थोड़ा ध्यान से कर देना। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। उसके अलावा अगर आप लोगों को पीडीएफ नोट्स चाहिए तो उसके लिए Telegram ग्रुप ज्वाइन कर लो। Telegram ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, ठीक है। वहां पर आप लोगों को जो भी Telegram ग्रुप है, जितनी भी नोट्स हैं आप लोगों को फाइल्स के फॉर्म में मिल जाएंगे। उसके अलावा अगर आप लोगों को डेली क्लासेस चाहिए और उसका शेड्यूल जानना चाहते हो तो उसके लिए भाई आप लोगों को Instagram आईडी को फॉलो करना होगा। Instagram आईडी का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, या Instagram पे टाइप करना Creative Study Ak, आप लोगों को आईडी मिल जाएगी, उसको जाके फॉलो कर दो। वहां पर आप लोगों को डेली का शेड्यूल डेली मिल जाएगा। Thanks for watching Creative Study Ak। Next video में मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ।